इस क्वेश्चन को बहुत आसानी तरीके से हल कर सकते हैं। कैसे हल करेंगे? तो सिर्फ इस तीन को लेना है। किसको लेना है भाई साहब? इस तीन को लेना है, बस आपका क्वेश्चन आ जाएगा। तीन को ऐसा करना है कि क्या करें कि गुणा करने पर आपका अंडर रूट दो दिख रहा है ना, सिर्फ दो आना चाहिए। तो आप कहेंगे सर दो में जब एक का गुणा करेंगे तो आएगा, बस हो गया। एक बार under root two plus one कीजिए तो ये आपका इसका वर्गमूल हो जाएगा, समझ रहे हैं ना, पूरे का वर्गमूल हो जाएगा। यानी कि थ्री plus two under root two का जो वर्गमूल होगा उसका वर्गमूल अगर निकालेंगे, रूट का मतलब वर्गमूल होता है, और निकालेंगे तो under root two plus one आएगा। तो सीधा सीधा जब under root two plus one आएगा तो सर यहाँ पे है आपका माइनस, इधर क्या है माइनस है, तो इसका भी तो वही आएगा सर, लेकिन माइनस में आएगा। तो माइनस में आएगा तो इसको ब्रैकेट में कर लीजिए, तो रूट का थ्री ये कितना है आपका, तो ये जो है रूट का थ्री नहीं, रूट का क्या होना चाहिए सर, यहाँ पे टू था तो रूट का टू और माइनस रूट का क्या हो जाएगा, रूट का वन, और वन का मतलब सिर्फ वन ही लिखेंगे हम यहाँ पे, तो वन होगा। बस आपका क्वेश्चन जो है यहाँ से सॉल्व हो गया। अब इसको क्या करना है तो सर देखिए रूट टू रहेगा प्लस वन रहेगा और माइनस है तो माइनस, और रूट टू माइनस हो जाएगा ब्रैकेट में जो है, और माइनस जो है वो प्लस हो जाएगा, तो इससे ये कट गया, एक और एक कितना हो गया दो, यानी कि सीधा ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आया है आपको? तो मुझे आशा है कि ये चीज़ें जो है आपको समझ में आई होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।